आम आदमी पार्टी ने केंद्र सरकार के देश में CAA लागू करने के निर्णय का विरोध किया। दरअसल आपके राष्ट्रीय संयोजक arvind kejriwal ने कहा कि CAA देश हित में नहीं है। केंद्र सरकार देश के करोड़ों लोगों को रोजगार और मकान नहीं दे पाई है। वहीं वो पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से आने वाले करोड़ों लोगों को नौकरी और मकान देगी। दरअसल भाजपा CAA लाकर देश के साथ ऐसे खिलवाड़ वोट बैंक के लिए कर रही है। जहां भाजपा का वोट बैंक कम है, वहां दूसरे देशों के गरीब लोगों को झुग्गियां बनाकर बसाया जाएगा। उन्होंने चुनाव से पहले CAA लाने पर भी सवाल उठाए हैं। मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने बुधवार को वर्चुअल संवाददाता सम्मेलन में CAA का विरोध करते हुए कहा कि देश में 10 साल राज करने के बाद लोकसभा चुनाव से ठीक पहले भाजपाइयों को CAA की बात करनी पड़ रही है। अगर वो 10 साल में कुछ अच्छा काम कर लेते तो आज CAA की जगह अपने काम पर जनता से वोट मांग रहे होते। आज देश में सबसे बड़ी समस्या महंगाई और बेरोजगारी है। ऐसे में केंद्र सरकार इनका समाधान ढूंढने की बजाय CAA की बात कर रही है। उन्होंने कहा कि केंद्र की भाजपा सरकार के अनुसार पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के अल्पसंख्यक अगर भारत की नागरिकता लेना चाहे तो उनको भारत की नागरिकता दे दी जाएगी। इसका मतलब है कि इन तीनों देशों में बड़ी संख्या में अल्पसंख्यकों को भारत में लाया जाएगा, उनको भारत में बसाया जाएगा, उनको रोजगार और घर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि ये कितनी अजीब बात है कि केंद्र की भाजपा सरकार हमारे बच्चों को रोजगार नहीं दे रही और वो पाकिस्तान से अल्पसंख्यकों को लाकर उनके बच्चों को रोजगार देना चाहती है। हमारे लोगों के पास तो घर नहीं है। भारत के ढेरों लोग बेघर हैं, लेकिन भाजपा पाकिस्तान से ढेरों लोगों को भारत में बसाकर घर देना चाहती है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश में 2.5 से 3 करोड़ अल्पसंख्यक हैं। ये तीनों देश बहुत ही गरीब देश हैं। जैसे ही भारत के दरवाजे खुलेंगे, इन तीनों देशों से भारी भीड़ हमारे देश में आ जाएगी। कोई भी देश अपने पड़ोसी देश के लोगों को नहीं लाना चाहता। Kejriwal ने कहा कि भाजपा वाले पूरी दुनिया से बिल्कुल उलट चल रहे हैं। पूरी दुनिया में कोई भी देश अपने पड़ोसी देश के गरीबों को अपने घर में नहीं लाना चाहता। पड़ोसी देशों के लोगों को अपने देश में आने से रोकने के लिए पूरी दुनिया में हर देश तरह-तरह के कानून बना रहा है। बॉर्डर पर दीवारें लगाता है, बॉर्डर पर बिजली की तारें लगाई जाती हैं। बता दें कि arvind kejriwal के इन बयानों पर अब हिंदू शरणार्थियों ने arvind kejriwal के घर के बाहर protest भी शुरू कर दिया है। इनमें महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं। सभी प्रदर्शनकारियों को पुलिस ने बैरिकेडिंग के जरिए Kejriwal के घर के सामने रोक रखा है। इस प्रदर्शन के बीच CM Kejriwal ने कहा, मैंने कल बताया था कि किस तरह CAA देश के लिए खतरनाक है और कैसे इसे लागू होने से देश भर में भारी संख्या में पड़ोसी देश से घुसपैठ।
घुसपैठिए आ जाएंगे। आज गृह मंत्री ने उस पर अपना बयान दिया है। उन्होंने कहा, मैं इसका जवाब press conference में दूंगा। आम आदमी पार्टी ने CM Arvind Kejriwal के बयान का समर्थन करते हुए बीजेपी पर निशाना साधा। दरअसल आपकी राष्ट्रीय प्रवक्ता प्रियंका कक्कड़ ने कहा कि पाकिस्तान से आए लोगों से हमारी बेटियां कैसे सुरक्षित रहेंगी। अगर Kejriwal भ्रष्ट होता तो वो आज तक बीजेपी में शामिल हो जाता। तो लोग पाकिस्तान से आएंगे, वो झुग्गी में रहेंगे, जब वो लोगों के घर के सामने रहेंगे तो आम लोगों की बेटियां उनसे सुरक्षित रहेंगी, दंगे होंगे, डकैती बढ़ेगी। क्या बीजेपी कानून व्यवस्था की गारंटी लेगी? दिल्ली CM Kejriwal ने CAA पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा था कि इस कानून के लागू होने के बाद उन्नीस सौ सैंतालीस से भी बड़ा माइग्रेशन होगा। उन्होंने कहा था, इस कानून के लागू होने से पाकिस्तान के लोग भारत आएंगे, ये कितना सुरक्षित होगा? चोरी, बलात्कार, डकैती और दंगे बढ़ेंगे। अगर आपके घर के पास पाकिस्तान, बांग्लादेश से लोग आकर झुग्गी बनाकर रहने लगेंगे तो क्या आप पसंद करोगे? बता दें कि arvind kejriwal के इन्हीं बयान और आरोपों के बाद अब हिंदू शरणार्थियों ने arvind kejriwal के खिलाफ विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया है। बता दें कि arvind kejriwal के घर के बाहर लोगों की काफी भीड़ जमा हो गई है, जो arvind kejriwal से जवाब जानना चाहती है कि आखिर उन्होंने ऐसा बयान उनके खिलाफ क्यों दिया है।